नमस्कार, आज हम बात करेंगे कुंडलिनी शक्ति के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि कुंडलिनी शक्ति क्या है, क्या इसका विज्ञान है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, इसकी जागृति के क्या लक्षण है, कैसे इसको जागृत किया जा सकता है और इसके जागरण के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, और अगर इसके जागरण से क्या हमें किसी प्रकार के कोई साइड इफेक्ट हो सकते हैं, कोई किसी प्रकार का खतरा पैदा हो सकता है, अगर हो सकता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं, इन्हीं सभी विषयों पे आज हम बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके विज्ञान के ऊपर। कुंडलिनी का जो विज्ञान है वो विश्व का प्राचीनतम विज्ञान है और आज से सैकड़ों साल पहले भारत के ऋषि मुनियों ने इस शक्ति को अपने भीतर ही उन्होंने इसकी खोज की थी और जब उन्होंने हमारे भारत के ऋषियों मुनियों ने अपने भीतर ही इस शक्ति का आविष्कार किया तो उन्होंने इस शक्ति को नाम दिया प्राण शक्ति। फिर इसी प्राण शक्ति को आगे चलकर तंत्र के द्वारा कुंडलिनी शक्ति का नाम दिया गया, यानी कि जो प्राण शक्ति और कुंडलिनी शक्ति ये एक ही बात है, या आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि कुंडलिनी ही प्राण शक्ति का सघनतम रूप है। और हम इंसानों के अंदर हर किसी के भीतर हमारे सूक्ष्म शरीर में हमारे मूलाधार चक्र पर इस शक्ति का निवास है। वहां पर प्रतीकात्मक रूप में साढ़े तीन कुंडल मारे बैठे एक सर्प के रूप में यह शक्ति विद्यमान है, लेकिन मूल रूप से यह शक्ति सुप्त अवस्था में रहती है, लेकिन साधना के द्वारा, ध्यान के द्वारा इस शक्ति को जागृत किया जा सकता है। हालांकि प्राकृतिक रूप से कुछ अंशों में हम सब के अंदर यह शक्ति जागी भी रहती है और जितनी जिस व्यक्ति के अंदर यह शक्ति जागृत होगी वह व्यक्ति उतना ही विकसित होगा और जिस व्यक्ति के अंदर यह शक्ति जितनी कम होगी वह उसकी उसके विकास की जो सीमा है उतनी ही कम होगी। आपने देखा भी होगा कोई कोई इंसान बहुत विलक्षण प्रतिभा का धनी होता है और कोई इंसान बिल्कुल सामान्य बुद्धि का होता है और कोई इंसान सामान्य से भी नीचे की स्थिति में होता है। तो ये जो भेद है शक्ति का, प्रतिभा का, यह एक्चुअली कुंडलिनी शक्ति का ही भेद होता है। खैर, कुंडलिनी का जो प्राकृतिक प्रवाह है वो हमेशा ऊपर की ओर उठने का होता है। उदाहरण के तौर पे आपने देखा, अगर कोई सांप कहीं पर सोया हुआ हो, अगर आप उसे छोड़ें छेड़ेंगे तो वो एकदम से फन उठाकर ऊपर की ओर उठता है। या आपने अगर कहीं अग्नि को जब जलाते हैं तो अग्नि भी ऊपर की ओर उठती है। और जब एक पौधा पेड़ बनता है तो पेड़ भी ऊपर की ओर उठता है और जब पेड़ ऊपर की ओर उठता है तो अंतोदगत्वा वो हमें फल प्रदान करता है। ठीक इसी प्रकार हमारी कुंडलिनी शक्ति का जो प्राकृतिक प्रवाह है वो भी ऊपर उठने का है और जैसे जैसे हमारी कुंडलिनी शक्ति ऊपर की ओर उठती है तो जैसे पेड़ फल को प्रदान करता है, ऐसे ही हमारी कुंडलिनी शक्ति ऊपर उठने के बाद हमें बहुत सी शक्तियां प्रदान करती है, हम हमारे को, हमारे शरीर और मन को विकसित करती है और अंतोदगत्वा यह हमें एनलाइटेंड करके मोक्ष की भी प्राप्ति करवाती है। तो जब हमारी यह शक्ति ऊपर की ओर उठती हुई उठना शुरू करती है मूलाधार चक्र से, तो मार्ग में जितने भी चक्र पड़ते हैं उन सभी चक्रों को भी यह शक्ति प्रदान करती है। और जब मूलाधार चक्र में हमारी कुंडलिनी शक्ति एक्टिवेट होती है तो सुषुम्ना नाड़ी के भीतर से प्रवेश करके जो हमारी सेंट्रल नाड़ी है वहां से यह एनर्जी प्रवेश करके हमारे मस्तिष्क तक आती है और फिर मस्तिष्क में पहुंचकर यह हमारे मस्तिष्क के सोए हिस्सों को जागृत करके हमारे मस्तिष्क को शक्तिशाली बनाती है। और अंत में हमारे मस्तिष्क में ही जो हमारा सातवां चक्र है सहस्रार चक्र, उस चक्र में पहुंचकर कुंडलिनी शक्ति की यात्रा पूर्ण हो जाती है। लेकिन यह सारा सफर इतना आसान भी नहीं है। अगर इस सफर के दौरान अगर हम सावधानी ना रखें तो कुछ साइड इफेक्ट्स हमारी बॉडी को, हमारे माइंड पे आ सकते हैं, इसके कुछ नुकसान भी हो सकते हैं। तो उन खतरों से, उन नुकसान से, उन साइड इफेक्ट से कैसे हम अपनी साधना के दौरान, कुंडलिनी शक्ति की साधना के दौरान कैसे हम अपने आप को बचा के रखें, कैसे उनको ठीक करें, उनके क्या उपाय हैं, इसी विषय पे खासकर आज हम बात करेंगे। एक्चुअली होता क्या है, जब हम अपनी ध्यान साधना आरंभ करते हैं और जब हमारी एनर्जी एक्टिवेट होनी शुरू होती है और हमारी जब कुंडलिनी शक्ति ऊपर की ओर उठना शुरू करती है, तो रास्ते में एनर्जी चैनल्स में कुछ ब्लॉक्स आ जाने के कारण, अवरोध आ जाने के कारण हमारी कुंडलिनी शक्ति आगे नहीं बढ़ पाती है और रास्ते में ही अटक जाती है। उदाहरण के लिए आपने देखा होगा जो पानी का जो पाइप होता है, अगर वो कहीं से दबा होगा बीच में तो पानी का प्रवाह नहीं आता है, लेकिन जैसे ही हम उस ब्लॉक को खोल देते हैं, अवरोध को हटा देते हैं, पानी के पाइप को ठीक कर देते हैं, तो पानी फ्री होकर बहना शुरू हो जाता है आगे से। ठीक इसी प्रकार के हमारे शरीर के अंदर भी जो हमारी एनर्जी चैनल्स हैं, जो एनर्जी के जो पाइप्स हैं, उसमें भी जब एनर्जी जाती है और अगर कहीं कोई ब्लॉक होगा तो क्या होगा, या तो एनर्जी वहीं अटक जाएगी, आगे नहीं जा पाएगी, या इधर उधर छितर जाएगी, या ये भी हो सकता है कि एनर्जी वहां से वापस हमारे मूलाधार चक्र में नीचे गिर जाए।
आपको मालूम है हमारे शरीर के अंदर बहत्तर हजार इस प्रकार की नाड़ियां हैं, जिनमें ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना, ये तीन नाड़ियां मेन है। अब सुषुम्ना के अंदर से ही हमारी कुंडलिनी शक्ति एंटर करके ऊपर की ओर जाती है। तो यदि हमारी सुषुम्ना नाड़ी क्लीन ना हुई, उसमें अगर कोई ब्लॉक हुआ तो कुंडलिनी शक्ति ऊपर नहीं जा पाएगी और वापस नीचे आ जाएगी। तो अगर तो हमारी नाड़ी अशुद्ध हुई तो क्या होगा, एनर्जी ऊपर नहीं जा पाएगी, जाएगी धीरे धीरे, लेकिन उसमें फिर समय लगेगा। तो दोबारा जब दोबारा से जब एनर्जी ऊपर उठना शुरू होगी तो जब वो ऊपर जाएगी तब दोबारा जब एनर्जी जाती है तो वो क्लीन करती हुई जाती है, नाड़ियों की सफाई करती हुई जाती है। इसका मैं आपको उदाहरण के उदाहरण देखकर समझाता हूं। आपने कई बार देखा होगा, शायद आपके जीवन में भी हुआ हो, कई साधकों को ऐसा होता है कि जब ध्यान के द्वारा उनकी एनर्जी एक्टिवेट होती है, ऊर्जा जागती है और ऊपर के चक्रों में जाना शुरू होती है तो उनको परम आनंद की अनुभूति होती है, उनको बहुत तरह के ध्यान के अनुभव भी होते हैं। लेकिन पांच दस पंद्रह दिन के बाद क्या होता है, नाड़ियों में ब्लॉक के कारण, उनकी अशुद्धि के कारण उनकी जो एनर्जी है वापस नीचे आ जाती है, लेकिन उन्हें मालूम नहीं पड़ती ये चीज। तो उसके साथ क्या होता है, जैसी उनकी एनर्जी नीचे आती है तो उनका आनंद खो जाता है और जो अनुभव हो रहे थे वो भी होने बंद हो जाते हैं। तो ऐसे में साधक परेशान हो जाता है कि जो मुझे इतना आनंद आ रहा था, जो इतने अनुभव हो रहे थे, वो अचानक से क्यों बंद हो गए, सारा आनंद कहाँ खो गया। एक्चुअली वो जो ब्लॉक होते हैं हमारे एनर्जी चैनल्स में, उन्हीं के कारण कुंडलिनी शक्ति वापस नीचे चली जाती है और अनुभव होने बंद हो जाते हैं। एक और उदाहरण के द्वारा मैं आपको इस चीज को समझाता हूं। कुछ साधक ऐसा भी बोलते हैं कि उनकी कुंडलिनी शक्ति जागृत अवस्था में है और वो इस चीज का प्रूफ या सबूत इस आधार पे देते हैं कि जब वो ध्यान करने बैठते हैं तो उनकी रीढ़ की हड्डी पे उनको गर्मी महसूस होती है, ताप महसूस होता है, हीट महसूस होती है, वाइब्रेशन महसूस होती है। लेकिन उनको मालूम नहीं है कि ये जो रीढ़ की हड्डी पे जो उनको गर्मी अनुभव होती है, ये एक प्रकार का साइड इफेक्ट है। एक्चुअली होता क्या है, जब हमारी कुंडलिनी शक्ति जागृत होकर ऊपर की ओर उठना शुरू करती है तो अगर कहीं ब्लॉक होगा, कहीं रास्ते में अगर उसको आगे बढ़ने की जगह नहीं मिलेगी या मार्ग संकरा होगा, एनर्जी ज्यादा होगी, तो क्या होगा, उस ब्लॉक के कारण वहां पे घर्षण पैदा हो जाएगा वहां पर। और जब वो घर्षण पैदा होगा तो क्या होगा, वहां पर गर्मी पैदा होनी शुरू हो जाएगी। होता क्या है, जितनी मात्रा में आप ऊर्जा उठा लेते हैं, अगर उसके मुकाबले में आपकी अगर नाड़ी उतनी खुली हुई ना हुई या कोई अशुद्धि हुई या पैसेज नैरो हुआ, मार्ग नैरो हुआ, तो एनर्जी आगे नहीं बढ़ पाती है। तो जहां पर भी एनर्जी अटकेगी वहीं पर वो गर्मी होनी शुरू हो जाएगी। इसे आप एक और उदाहरण के तौर पे समझें। आपने कई बार कुछ बिजली के उपकरण देखे होंगे। अगर उस बिजली के उपकरण की जो तार है यदि वो कमजोर होगी या पतली होगी, जैसे फ्यूज होता है उसमें तांबे की तार लगी होती है, अगर वो तार पतली होगी या कमजोर होगी और पीछे से करंट ज्यादा आ जाए, मतलब ऊर्जा का फ्लो एकदम से एक्सट्रीम लेवल पे आ जाए, तो क्या होगा, तार गर्म हो जाएगी। ठीक इसी प्रकार हमारे सिस्टम के अंदर भी जो हमारी एनर्जी चैनल्स की जो तारें हैं, अगर वो पतली हैं और कुंडलिनी की शक्ति ज्यादा स्ट्रांग है तो क्या होगा, वो तारें गर्म हो जाती हैं। तो जो आपको ध्यान के दौरान कई बार जो आपको गर्मी महसूस होती है अपनी रीढ़ की हड्डी पे, वो तारों की गर्मी है। इसका मतलब आपकी एनर्जी यहाँ पे अटक रही है, उसको पैसेज नहीं मिल रहा है, तभी वहां पे वो एनर्जी ज्यादा इकट्ठी होने के कारण वहां पर हीट पैदा हो रही है। तो कई लोग जाने अनजाने इसी गर्मी को ही कुंडलिनी शक्ति समझने की गलती कर लेते हैं। लेकिन होगा क्या, अगर मान लीजिए कि आपका मार्ग अगर खुला हुआ होगा, कोई ब्लॉक नहीं होगा, तो आपको ये गर्मी नहीं लगेगी। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी कुंडलिनी शक्ति जागृत नहीं हो रही है या उसका विकास नहीं हो रहा है। एक्चुअली अगर आपने अपने में ये देखना हो कि क्या आपकी कुंडलिनी शक्ति जागृत हो रही है या नहीं हो रही है, या किसी व्यक्ति की जागृत हो रही है या नहीं हो रही है, तो उसका पैमाना ये नहीं है कि आपकी रीढ़ की हड्डी में कहीं गर्मी हो रही है क्या, वाइब्रेशन आ रहे हैं क्या, ये तो छोटी बातें हैं। असली पैमाना ये है कुंडलिनी शक्ति को जानने का कि क्या उस व्यक्ति के अंदर जागरूकता बढ़ रही है, अवेयरनेस बढ़ रही है, क्या उसका अहंकार कम हो रहा है, क्या उस व्यक्ति के हृदय में प्रेम बढ़ रहा है, क्या वो पॉजिटिव हो रहा है। तो ये चीजें अगर विकसित हो रही हैं तो ही असली कुंडलिनी जागरण मानना चाहिए। ये जो सिम्टम्स हैं, हमारी रीढ़ की हड्डी में गर्मी वगैरह पैदा होना, वाइब्रेशन होना, ये छोटे मोटे एनर्जी के साइड इफेक्ट्स ही होते हैं, इससे ज्यादा इनकी वैल्यू नहीं होती है। लेकिन इनका होना भी महत्वपूर्ण है। इसका मतलब आप कुछ तो कर रहे हैं, ध्यान आपका लगना तो शुरू हो ही गया है, वरना लोगों को तो इतना भी नहीं होता है। हाँ, इसको हमें सिर्फ बैलेंस करने की जरूरत होती है। इसके अलावा मैं आपको एक और उदाहरण देता हूं। कई लोग कहते हैं कि पहले हमें ध्यान में बहुत अनुभव होते थे, लेकिन अब कुछ दिनों से हो नहीं रहे हैं। एक्चुअली होता क्या है कि जो पहले उनको अनुभव हो रहे थे वो सिर्फ साइड इफेक्ट्स के अनुभव थे। वाइब्रेशन होना, झटके होना, गर्मी फील होना, ये सिर्फ एक ऊर्जा के आने जाने के लक्षण है। लेकिन जब क्या होगा, जब अवरोध खत्म हो जाएंगे, ब्लॉक्स क्लीन हो जाएंगे, फिर आपको ये अनुभव नहीं होंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अब आपकी आ, आपको एनर्जी उठ नहीं रही है, उठ रही है, लेकिन अब वो आपको प्रतीत नहीं हो रही है पहले की तरह। प्रतीत कैसे होगी? वो प्रतीत होगी आपके व्यवहार में। तो हमें इस बात को समझना है कि पहले हमें अपनी नाड़ियों को शुद्ध करना है, मार्ग को क्लियर करना है, ताकि किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। खैर, अगर आप नहीं भी करते हैं ये काम तो कुंडलिनी खुद भी करती है, क्योंकि उसे पता है वो आपके हाथों में ये काम इतना नहीं छोड़ती है। सुरक्षा की जिम्मेवारी कुंडलिनी खुद भी संभालती है। तो कई बार क्या होता है, कभी भी हमारा कुंडलिनी जागरण एकदम से नहीं होगा, पहले आंशिक कुंडलिनी के जागरण होंगे, छोटे छोटे आपको पहले झलकियां आएंगी। पहले प्राणोत्थान होता है। प्राणोत्थान मतलब प्राणों का उत्थान। इसमें क्या होता है कि आप पहले आपकी छोटे छोटे वोल्टेज आपके तारों में जाएगी, और जब कुंडलिनी को लगेगा कि अब एनर्जी क्लियर है, रास्ता क्लियर है, फिर वो बड़े रूप में उठना शुरू होती है। तो इसलिए इसमें ज्यादा डरने की भी बात नहीं है। कुंडलिनी खुद भी अपना ध्यान रखती है, आपका ध्यान रखती है कि आपको कोई नुकसान ना हो, लेकिन आपको खुद भी इस चीज का ध्यान रखने की जरूरत है। खैर, अब हम बात करते हैं अगली कि कारण क्या है, क्यों हमारे एनर्जी चैनल्स में ब्लॉक्स आ जाते हैं, ये अशुद्धियां पैदा हो जाती हैं जिसकी वजह से कुंडलिनी को आगे बढ़ने में दिक्कत आती है। तो उसके पीछे कुछ कारण होते हैं, जिसमें पहला कारण होता है हमारे पूर्व जन्मों के कर्म, हमारे संचित कर्म, कर्मों के बंधन, जिसकी वजह से हमारी नाड़ियों में ब्लॉक आ जाती हैं। या एक इसका कारण होता है हमारे अंदर की नेगेटिविटी। अगर हम बहुत ज्यादा नकारात्मक स्वभाव के व्यक्ति हैं, हम नेगेटिव बहुत रहते हैं, तो उसके कारण भी हमारी नाड़ियां अशुद्ध हो जाती हैं। और तीसरा बड़ा कारण है हमारा अनुचित आहार विहार। अगर हमारा रहना खाना पीना ठीक नहीं है, हमारी डेली लाइफ अच्छी तरह से नहीं चलती है, हम बहुत इनडिसिप्लिन्ड लाइफ को फॉलो करते हैं, तो उसके कारण भी ऐसा हो जाता है। या हम गलत तरीके से बैठते हैं, उठते हैं, हमारा पोस्चर ठीक नहीं रहता है, उस वजह से भी हो जाता है। या कई बार क्या होता है, हमारी बैकबोन में, खासकर टेल बोन में अगर किसी प्रकार की इंजरी हो जाए, चोट लग जाए, तब भी ये साइड इफेक्ट होने शुरू हो जाते हैं। या अगर आप कोई नशा करते हैं, कोई मादक पदार्थ लेते हैं, तो उसके कारण भी हमारे शरीर में इस प्रकार के ब्लॉक बनने शुरू हो जाते हैं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि हम अपनी एनर्जी को जगा तो सकते हैं, ऊर्जा को जागृत करना तो आसान है। हम कई प्रकार की शक्तिशाली ब्रीदिंग एक्सरसाइज होती हैं, प्राणायाम होते हैं, मुद्राएं होती हैं, बंद होता है, तंत्र मंत्र के द्वारा, विभिन्न ध्यान की पद्धतियों के द्वारा हम अपनी एनर्जी को एक्टिवेट कर लेते हैं और वो आसान भी है करना। लेकिन बड़ी बात है कि आप उस उस ऊर्जा को आपको नियोजित करना भी आना चाहिए, उस एनर्जी को आपको चैनलाइज करना भी आना चाहिए। तो वो कैसे होगा? आपको ऐसा क्या करें कि आपके जो ब्लॉक्स हैं वो आपके सूक्ष्म शरीर में ना हो, आपकी नाड़ियां शुद्ध हो, ताकि जब आपकी एनर्जी एक्टिवेट हो तो वो आ, आसानी से आगे बढ़ सके। उसकी हम लास्ट चैप्टर में बात करेंगे। अभी हम बात करते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा, ऐसे कौन से लक्षण है जिससे कि हमें पता चले कि हम जिस दौरान हम ध्यान करते हैं, जब हमारा साधना काल होता है, उस वक्त हमें साइड इफेक्ट्स आ रहे हैं, या हम कैसे अलर्ट होंगे कि हमें अलर्ट हो जाना चाहिए कि ये जो सिम्टम्स हैं ये नुकसान भी कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई खतरा भी पैदा हो सकता है। तो उन स्थिति को अपनी समझने के लिए अब मैं आपको कुछ सिम्टम्स बताऊंगा, कुछ लक्षण बताऊंगा, जिस लक्षणों को समझकर आप ये जान पाएंगे कि आपकी एनर्जी या तो जरूरत से ज्यादा एक्टिवेट हो चुकी है, उतना आगे रास्ता खुला नहीं है जितनी आपने एनर्जी एक्टिवेट कर ली है, या आपकी जो पैसेज है उसमें ब्लॉक्स हैं, आपको शुद्धि की जरूरत है, या आपको किसी ना किसी प्रकार के साइड इफेक्ट्स आ रहे हैं। तो उसके क्या लक्षण है उसकी अब हम बात करते हैं। अब आपको ये चीज का ध्यान रखना है कि ये जो लक्षण है हर व्यक्ति में अलग-अलग होंगे और कुछ में होंगे और कुछ लक्षण आपको होंगे और कुछ नहीं भी होंगे, क्योंकि हर व्यक्ति के जो ब्लॉक्स हैं वो अलग-अलग होते हैं। किसी को हार्ट्स में ब्लॉक हो सकता है तो उसको इमोशन संबंधित जो है परेशानी ज्यादा होगी, किसी के ब्रेन में जो है एनर्जी ब्लॉक्स होंगे तो उसको विचारों से जुड़े हुई दिक्कतें आएंगी। मतलब हर व्यक्ति के अलग-अलग सिम्टम्स आएंगे। लेकिन तो कुछ नहीं कह सकते कि किस व्यक्ति को कैसे, कोई व्यक्ति कैसे रिएक्ट करेगा। तो अब मैं जो लक्षण बताने जा रहा हूं ये जरूरी नहीं है कि सारे के सारे आप में होंगे, इसमें कुछ हो सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि इन लक्षणों में आप में भी है तो आपको फिर उनका उपाय करने की जरूरत है, वो उपाय हम लास्ट में बात करेंगे। अब जैसे मान लीजिए कोई गर्भवती महिला है, प्रेग्नेंट लेडी है, तो होता क्या है कि जब उनके जो बेली में, जो पेट में उनका जो बच्चा है उसका जो दबाव है जब उनके मूलाधार चक्र पर पड़ता है तो उस बच्चे के दबाव मूलाधार चक्र पे पड़ने के कारण उनकी एक्सेस एनर्जी रिलीज होनी शुरू आती, हो जाती है। खासकर अगर वो ध्यानी है, मेडिटेटर है और उन दिनों भी हमें भी ध्यान करती हैं तो क्या होगा, उनको कुछ साइकिक एबिलिटी आनी शुरू हो जाएंगी। मतलब साइकिक एबिलिटी भी साइड इफेक्ट्स के रूप में आ सकती हैं, या अगर उनका फ्लो इम्प्रॉपर हुआ एनर्जी का तो उनको डिप्रेशन भी हो सकता है। तो मिक्स चीजें हो सकती हैं। खैर, हम बात करते हैं सामान्य जन के बारे में कि आपको, मेरे को अगर हम ध्यान शुरू करते हैं और उस दौरान अगर आपको ये लक्षण आए तो समझ लें कि आपको अलर्ट होने की जरूरत है। तो पहला लक्षण, अगर आपको कोई ऐसी उस दौरान जिस दौरान आपकी ध्यान साधना चल रही है आपको कोई ऐसी फिजिकल प्रॉब्लम हो जाती है, कोई ऐसी बीमारी आ जाती है जिसका कारण आपको समझ नहीं आता और डॉक्टर भी जिसका इलाज ना कर पाए, तो समझ लें ये एक प्रकार का साइड इफेक्ट हो सकता है। क्यों? क्योंकि डॉक्टरों को क्यों नहीं इलाज कर पा रहे हैं? क्योंकि डॉक्टर इलाज करेंगे फ़िज़िकल बॉडी का, जबकि इसका जो कोज है वो होता है सटल बॉडी में। तो इसलिए डॉक्टर को भी समझ नहीं आता कि इसका कैसे इलाज किया जाए। या ये हो सकता है कि आपको अपने शरीर में कहीं बहुत ज़्यादा ठंडक फील हो या कहीं बहुत ज़्यादा गर्मी फील हो, कभी अचानक से आपके हाथ पैर ठंडे हो जाएँ या गर्म हो जाएँ, तो ये भी एनर्जी के ही इम्बैलेंस होने का एक सिम्टम्स होता है। या कई बार ऐसा भी हो सकता है आपको कि आप एकदम से आप जवान दिखने लग जाएँ, आपकी एज रिवर्स हो जाए, आपकी चेहरा खिल जाए, या ये भी हो सकता है कि आप एकदम से आप बूढ़े लगने लग जाएँ और अचानक एक ही दिन में सुबह आप जवान दिख रहे हैं और शाम को आप बूढ़े लगने शुरू हो जाएँ। इसमें मैं आपको एक अपना एक अनुभव भी बताना चाहूँगा, अपना एक उदाहरण भी देना चाहूँगा। बहुत टाइम पहले एक बस के अंदर मैं और मेरे दो मित्र हम यात्रा कर रहे थे और मेरे दोनों मित्र पीछे की सीट पे इकट्ठे बैठे थे और क्योंकि मैं अकेला ध्यान में रहना चाहता था, दो घंटे का समय था हमें बस में सफर करने का, तो मैं चाहता था कि उन दो घंटों को मैं ध्यान में बिताऊं, तो मैं अकेल, अकेला आगे बैठा हुआ था। तो जब दो घंटे के वो सफर हमारा खत्म हुआ और जब हम बस से नी, नीचे उतरे तो मुझे देखकर वो अवाक रह गए, हैरान हो गए। क्यों? क्योंकि उन्हें लगा, उन्होंने मुझे बोला कि ये क्या हुआ आपको कि आप एकदम से बिल्कुल बूढ़े हो गए हैं, आपके गाल अंदर घस चुके हैं, आँखों के नीचे गड्ढे आ गए हैं, आपका रंग पीला पड़ गया है चेहरे का। खैर उस वक्त मैं नहीं बोला क्योंकि मैं भी एक अलग ही स्थिति में था, लेकिन कुछ देर के बाद, आधा एक घंटे के बाद जब हम थोड़ा रेस्टोरेंट में गए, हमने वहाँ पर थोड़ा खाना खुना खाया, तो फिर से जो मेरा जो स्वाभाविक स्वरूप था वो वापिस आ गया। और ना केवल वापिस आया, उल्टा और भी ज्यादा शुद्ध होके वापिस आया। वो फिर हैरान हुए, उन्होंने कहा कि पहले अभी दो घंटे पहले आपके चेहरे पे एक्सट्रीम ओल्डनेस फील हो रही थी, आप बूढ़े लग रहे थे, और अब आप जितनी आपकी एज है उससे भी दस साल छोटे लग रहे हैं, मतलब इतने ज्यादा यंग लग रहे हैं। तो ये हो सकता है कि एकदम से आपका शरीर एकदम से बुढ़ापे के सिम्टम दिखा सकता है और एकदम से जवानी के सिम्टम्स भी दिखा सकता है। इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आपको सिर दर्द होना शुरू हो जाए, और इस सर जरूरी नहीं है कि आपको जो भी सिर दर्द होगा उसका कारण ये साइड इफेक्ट भी हो सकता है, और जरूरी नहीं है कि हर किसी को हो भी, लेकिन ज्यादातर उनको होगा जो कुंवारे होंगे या जो जिन्होंने कभी सेक्सुअल रिलेशनशिप नहीं बनाए होंगे। गृहस्थों को ये ज्यादा नहीं होता है, लेकिन जिनकी एनर्जी जो सेलिब्रेट होते हैं, जो ब्रह्मचारी होते हैं, उनको ये सिर दर्द की शिकायत ज्यादा आएगी। और क्या होगा, कई बार आपकी आवाज भी बदल सकती है, आवा, आपकी आवाज में भारीपन आ सकता है, हल्कापन आ सकता है, आपके शरीर की गंध बदल जाएगी, स्मेल आपकी बॉडी की बदल जाएगी। और अगर आपके जो साइड इफेक्ट्स हैं वो अगर आपके लीवर को यदि इफेक्ट करते हैं तो आपकी स्किन पेल हो सकती है, आपकी चमड़ी पीली पड़ सकती है, आपकी लुक डर्टी लगने लग सकती है और आप थके हुए, बूढ़े और बीमार लग सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी की जो नेगेटिविटी है एक्चुअली वो रिलीज हो रही होती है। वो जो बस में मेरे साथ जो अनुभव हुआ वो भी इसलिए हुआ क्योंकि मेरी बॉडी की नेगेटिविटी उस वक्त रिलीज हो रही थी, तो इस कारण से भी ऐसा हो जाता है। और कई बार क्या होता है, आपको खुजली हो सकती है। ये खुजली, खारिश, इचिंग या तो आपको बॉडी के एक हिस्से पे होगी या शरीर में कहीं भी हो सकती है। तो अगर आपको ये खारिश ज्यादा भी होती है तो आप लोशन से मसाज करके इसको थोड़ा रिलैक्स भी कर सकते हैं। और कई बार क्या होगा आपको कि आपको उल्टी करने का दिल करेगा, आपको लगेगा अंदर से कोई बाहर चीज फूट के निकलना चाह रही है। एक्चुअली होता क्या है कि आप जो अवचेतन मन है वो इस एक्सेस एनर्जी को, जो कुंडलिनी की एनर्जी आपके अंदर आ गई और जो जजब नहीं हो पा रही है, आपका सबकॉन्शियस माइंड उसको बाहर फेंकने की कोशिश करता है, इसलिए आपको उल्टी की फीलिंग या वोमिट करने की फीलिंग हो जाती है। और कई बार आपको बैठे-बैठे कंपन हो सकते हैं, बॉडी में वाइब्रेशन आ सकती है, झटके लग सकते हैं, और कई बार आपका शरीर डोलने लग सकता है, बैठे-बैठे गोल-गोल घूमने लग सकता है, और कई बार आपका सिर आगे चला जाएगा, कई बार पीछे चला जाएगा ध्यान में बैठे-बैठे, और कई बार आपको शरीर ऐसे गोल-गोल घूमेगा जैसे कोई भूत प्रेत एंटर कर गया हो, या कई बार माता के भक्तों में कई बार माता जी प्रवेश कर जाती हैं तो वो उनकी जो स्थिति होती है वैसी स्थिति आपकी बन सकती है। और कई बार जब हमारी गर्दन आगे झुक जाए ध्यान में बैठे बैठे तो इसका मतलब आपकी ईड़ा नाड़ी में कोई असंतुलन है, और जब गर्दन आपकी ध्यान में पीछे जाना शुरू हो जाए तो इसका मतलब आपकी पिंगला नाड़ी में कोई अशुद्धि है। और जब आपकी गर्दन बिल्कुल स्ट्रेट रहे, ना आगे जाए ना पीछे, तो मतलब आपकी नाड़ी शुद्ध है, उसमें कोई अशुद्धि नहीं है, और इस वक्त आपकी सुषुम्ना नाड़ी एक्टिवेट है। तो खैर ये मैंने आपको कुछ शारीरिक लक्षण बताए जो आ सकते हैं साइड इफेक्ट्स के रूप में या एनर्जी के जरूरत से ज्यादा बढ़ने के रूप में। अब कुछ मानसिक आपको लक्षण मैं बताता हूं कि ये लक्षण भी आपको आ सकते हैं कि आपका जो बिहेवियर है वो अनप्रेडिक्टेबल हो जाएगा, आपको आपके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, आप कब क्या बोल देंगे, क्या कर देंगे। दूसरा व्यक्ति आपके पास बैठने से भी डरेगा कि दस बंदों के सामने आप पता नहीं क्या बात बोल दो, और आपकी जो पर्सनैलिटी है वो भी मल्टीपल हो जाएगी। आप, आपका जो मूड है स्विंग कर जाएगा मिनट के अंदर, पल में तोला हो जाएंगे, पल में माशा हो जाएंगे। कभी आप डिप्रेशन में चले जाएंगे, कभी आपके अंदर परम आनंद फूटने लग जाएगा, आप एकदम से आलसी हो जाएंगे और कभी बड़ा ज्यादा आप में जोश आ जाएगा, और कभी आप स्टूपिड एक बेवकूफ व्यक्ति की तरह बिहेव करेंगे और कभी ऐसे लगेगा कि आपके जैसा तो जीनियस ही कोई नहीं है। और कभी आपके अंदर सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, आप ओवर सेंसिटिव हो जाएंगे, अति संवेदनशील हो जाएंगे, आपको शोर से, भीड़ भड़क्के से परेशानी होने लग जाएगी और उनसे आप दूर भागने की कोशिश करेंगे। और किसी के अगर आपके अंदर, अगर आपने दूसरे व्यक्ति में कोई नेगेटिव एनर्जी अगर आप देख ली, उसे आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और उसकी एनर्जी से आप दूर भागने की कोशिश करेंगे।
और कभी आपके अंदर अचानक ही गुस्से की लहर आ जाएगी, कभी आपको दुख हो, होने लग जाएगा, कभी डर आ जाएगा, कभी आपका दिल प्रेम से भर जाएगा और इस तरह की मतलब फीलिंग आती रहेंगी मिक्स। और आपकी नींद भी गायब हो सकती है या नींद आपकी कम हो सकती है, यादाश्त आपकी खो जाएगी कुछ क्षणों के लिए, मतलब एक मिनट पहले की बात आपको याद नहीं रहेगी। और कभी-कभी आपको कुछ साइकिक से सिम्टम्स आएंगे, अजीब अजीब से ख्याल आने लग जाएंगे, आपको अपने बारे में डाउट होना शुरू हो जाएगा कि कहीं मुझे कोई बीमारी ना हो जाए, कहीं मेरी नौकरी धंधा छूट ना जाए, कहीं मैं मरी ना जाऊं, कहीं मेरे साथ कुछ बुरा ना हो जाए, कहीं आपको ये डाउट हो जाएगा कि पति पत्नी या बेटा वो बाहर गए हुए हैं स्कूटर पे, कहीं उनका एक्सीडेंट ना हो जाए। और कभी कभी आपको कमरे में बैठे बैठे लगेगा कि बाहर बरामदे में कोई चीज धड़ाम से गिरी है, आप दौड़ के जाएंगे, देखेंगे वहां तो कुछ भी नहीं गिरा है, घर वाले भी कहेंगे ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, मतलब आपको कुछ कुछ सुनाई देने लग जाएगा। कभी दूर से आपको ढोल ताशे नगाड़े की आपको आवाजें सुनाई देने लग जाएंगी। कभी आपको विजुअल इफेक्ट्स आएंगे कि आपको लाइट्स नजर आएंगी, रंग नजर आएंगे। और कभी आपको अपने पुराने जन्मों की भी यादें आ सकती हैं और पुरानी यादें आपके उभर सकती हैं। ये सब इसलिए होता है क्योंकि आपके अवचेतन मन खुल रहा होता है। तो अगर उतना अवचेतन मन आपका खुल जाए जितनी अभी उसको संभालने की आपकी काबिलियत ना हो, तो इस प्रकार की कभी-कभी फिर दिक्कत भी होने लग जाती है। और कई बार सपने आपको ऐसे आएंगे कि सपनों में आपको अपने मृत परिजन जो छोड़ के चले गए इस दुनिया को, वो बार-बार आने शुरू हो जाएंगे। कई बार आपको अप्सराएं भी आ सकती है सपने में, सांप दिखाई देंगे सपनों में। और कई बार आपके अंदर इतना वैराग आ जाएगा कि आपका दिल करेगा बस ये छोड़ छाड़ के मैं तो सन्यासी हो जाता हूं। तो जब आपके घर वाले अगर आपको नोटिस करेंगे कि आप में ये व्यवहार हो रहा है, तो कई बार क्या करते हैं कि घर वाले पकड़कर पागलों के डॉक्टर के पास भी ले जाते हैं, उसको चेक कराते हैं, डॉक्टर दवाई दे देता है नशे की, वो, वो दवाइयां भी आपको असर नहीं करती। तो इस तरह की जो शारीरिक और मानसिक आपके अंदर ये चीजें जो होनी शुरू हो जाती हैं। तो अगर आप में भी ये लक्षण आए, इनमें कुछ लक्षण यदि आपके अंदर आए तो समझ लेना वो लक्षण या तो आपकी एनर्जी जरूरत से ज्यादा बढ़ रही है, उतना रास्ता खुला नहीं हुआ है, या कुछ ना कुछ तो आपके अंदर इम्बैलेंस चल रहा है जिसकी वजह से आपको ये लक्षण आ रहे हैं। खैर, अब हम बात करते हैं कि कारण क्या है, किस कारण से हमें ये दिक्कत होती है, ये ब्लॉक जो हमारी एनर्जी को रोक देती हैं, कुंडलिनी की यात्रा को, या एनर्जी जो जरूरत से ज्यादा उठ जाती है, आगे निकल नहीं पाती है, इसके पीछे कारण क्या है। तो मोटे-मोटे दो चार कारण ही होते हैं। सबसे पहला कारण जिस अगर हम कहें तो होता है नशे का सेवन। अगर आप किसी प्रकार का कोई मादक पदार्थ लेते हैं, ड्रग्स यूज करते हैं उस कारण से, या आप बहुत ज्यादा शारीरिक मेहनत करते हैं सुबह से लेकर रात तक, उस कारण से, या अगर आपके रीढ़ की हड्डी पे खासकर टेल बोन में यदि किसी प्रकार की चोट लग जाए उस कारण से, आपको कोई ट्रॉमा, कोई मानसिक सदमा लगा हो उस कारण से, आपको प्राकृतिक रूप से अगर आप डरपोक हैं थोड़े से, आपको डर बहुत लगता है तो उस कारण से, या आप मेडिटेशन जरूरत से ज्यादा कर रहे हैं, बहुत ही ज्यादा आप ध्यान का अभ्यास कर रहे हैं, सुबह दोपहर शाम जब देखो आप अंदर घुसे हुए हैं तो उस वजह से भी हो सकता है। या अगर आप सेक्सुअल मेडिटेशन यानी तंत्रा की प्रैक्टिस करते हैं जिसमें व्यक्ति एक्सेसिव, एक्सेसिव सेक्स करता है, फोर प्ले करता है और इजैक्यूलेशन नहीं करता है, तो उसके कारण भी आपको ये साइड इफेक्ट्स आ सकते हैं। खैर, अब हम बात करते हैं उपाय की कि हम ऐसा क्या करें कि जब हम मेडिटेशन करें और अगर हमें ये सिम्टम्स नज़र आते हैं या वो ना ही आए, हमें कोई साइड इफेक्ट पैदा ना हो और हमारी ध्यान की यात्रा सही तरीके से चले और जितनी एनर्जी हमारी एक्टिवेट हो उतनी वो चैनलाइज हो जाए, ऊपर भी चली जाए, कोई ब्लॉक्स ना हो, ये सारी प्रॉब्लम्स आपको ना हो, तो इसके लिए आपको आठ दस मोटी मोटी बातें याद रखनी है जो बिल्कुल सिंपल है, कोई मुश्किल बात नहीं है। जिसमें सबसे पहली चीज है कि आपको अपनी डाइट का ध्यान रखना है। आप प्रॉपर डाइट लें। आपकी जो डाइट है, जो आपका आहार है वो शुद्ध होना चाहिए, सात्विक होना चाहिए, शाकाहारी होना चाहिए और कम मात्रा में आपको खाना है और नियमित रूप से खाना है, यानी कभी खा रहे हैं कभी नहीं खा रहे हैं, तो अपनी डाइट का ध्यान रखें। दूसरी बात, डीप ब्रीदिंग करें। जितना आप डीप ब्रीदिंग करेंगे उतना आपके अंदर प्योरिटी आएगी, आपकी प्राण ऊर्जा विकसित होगी। और अनुलोम विलोम प्राणायाम, खासकर नाड़ी शोधन प्राणायाम का अभ्यास करें, जिसका नाम ही है नाड़ी शोधन, जो नाड़ियों को शोध करता है, शुद्ध करता है, वो वाला प्राणायाम। तो इससे आपकी नाड़ियां शुद्ध होंगी, आपके ब्लॉक्स रिमूव होंगे। और अगली बात कि अपनी एनर्जी को यूज करें। अगर आप अपनी एनर्जी को, कुंडलिनी शक्ति को जगा रहे हैं तो उसको यूज कहाँ कर रहे हैं आप, तो उस एनर्जी को आपको चैनलाइज भी तो करना है। उसको यूज करने के लिए फिर आपको क्या करना है, आपको क्रिएटिव बनना होगा। उस क्रिएटिव बनने में आप घर बैठे-बैठे पेंटिंग कर सकते हैं, बागवानी कर सकते हैं और जो भी काम धंधा आप करते हैं, नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं, उस काम धंधे को पूरा दिल लगा के करें ताकि जो आपकी एनर्जी एक्टिवेट हो रही है वो आपके काम में सर्कुलेट हो जाए। और इसके अलावा कभी भी खाली ज्यादा मत बैठें। अगर आप रिटायर्ड हैं, कुछ करने को काम नहीं है और सारा दिन ध्यान करते रहते हैं तो साइड इफेक्ट आएंगे। तो आपको क्या करना है, फिजिकल रूप से एक्टिव रहना है। उसके लिए एक्सरसाइज करें, व्यायाम करें, योगा करें, स्ट्रेचिंग करें, आसन करें, ताइची की प्रैक्टिस करें, साइकिलिंग करें, स्विमिंग करें, डांस करें। और अगर कुछ भी करने को नहीं है तो अपने घर में साफ सफाई करें, अपने पति पत्नी की हेल्प करें, सुबह शाम की सैर करें। तो इस प्रकार से जब एक्टिव रहेंगे तो आपकी एनर्जी चैनलाइज रहेगी। और खाली एक्टिव ही नहीं रहना, जितना एक्टिव है उतना रेस्ट भी करना है, डीप रेस्ट भी करना है। तो अपनी नींद छह से आठ घंटे की नींद जरूर लें और योगा निंद्रा का अभ्यास करें और डीप रिलैक्सेशन करें। इसके अलावा जब भी आपको समय मिले आप पूरे शरीर की मसाज करें।
एक्यूप्रेशर करें, क्योंकि जब आप मसाज करेंगे तो आपकी नस नाड़ियों में जो एनर्जी जहां फंस जाती है वो रिलीज हो जाएगी। दिन में दो या तीन बार अगर गर्मियों के दिन है अच्छी तरह से नहाएं, नहाने से भी हमारे ब्लॉक्स खुलते हैं। और हफ्ते में एक दो, दो दिन उपवास रखें, फास्ट रखें और अपने कर्मों के बंधन को खत्म करें। कर्मों के बंधन कैसे खत्म होंगे? अपने को माफ करें अगर कोई गलती की आपने कभी, और दूसरों को जिसके जिससे जिसके प्रति आपके मन में शिकायत है वो शिकायतें खत्म करें, दूसरों के प्रति शत्रुता का भाव खत्म करें, जिससे कि आपके कर्मों के बंधन खत्म हो। और कैथार्सिस करें, रेचन करें। आपके अंदर जो भाव दबे हुए हैं, जो आपने अपने अंदर दबा रखा है, उसको बाहर निकालें, उसे उलीचें। इसके लिए ओशो का एक बहुत ही फेमस मेडिटेशन है, डायनामिक मेडिटेशन। ओशो का सक्रिय ध्यान करें, उससे आपकी पूरी बॉडी क्लीन हो जाएगी, आपके सारे ब्लॉक खुल जाएंगे। और आखिरी बात, मैं बहुत शॉर्ट में अपनी बात कर रहा हूं क्योंकि वीडियो बड़ा होता जा रहा है, तो आखिरी बात कि आप प्रार्थना करें कि जब भी ध्यान में बैठें, ध्यान शुरू करने से पहले, खत्म करने के बाद, हमेशा परमात्मा से कनेक्शन बना के रखें, एनर्जी से कनेक्शन बना के रखें कि आपको जो एनर्जी है वो सही तरीके से चैनलाइज होती रहे और आपकी जो कुंडलिनी शक्ति की जो यात्रा है वो सुरक्षित रूप से पूर्ण हो जाए। तो इन्हीं के साथ मेरी बात पूरी हुई। मुझे उम्मीद है मेरी इन सब बातों से आपका ज्ञानवर्धन होगा और आपके आध्यात्मिक यात्रा में जो अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो मेरी इस बातों से आपको हेल्प मिलेगी। अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।